आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि काफ़ी सारी कंपनीज फिर चाहे वो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज हो या सर्विस बेस्ड कंपनीज हो, अपने एम्प्लॉयज़ को ले ऑफ कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे कि ये जो recession और ले ऑफ्स का टाइम पीरियड चल रहा है, इस टाइम में आपको अपनी जॉब स्विच करनी चाहिए या नहीं। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थोड़े टाइम पहले बहुत सारी कंपनीज ने अपनी हायरिंग फ्रीज कर ली थी और आपने कुछ यूट्यूबर्स को बोलते हुए सुना होगा कि उनको एचआर ने बताया है कि हर साल इस टाइम पर हायरिंग स्लो होती है। पर अब आप लोग देख रहे होंगे कि recession की वजह से हायरिंग फ्रीज तो है ही, पर अब कंपनीज ले ऑफ भी कर रही हैं, फिर चाहे वो सर्विस बेस्ड कंपनीज हो या प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज हो। जैसे ट्विटर है, मेटा है, उन्होंने ऑलरेडी अपनी कंपनी से एम्प्लॉयज़ ले ऑफ कर ली हैं और आगे आने वाले टाइम पे और भी एम्प्लॉयज़ ले ऑफ होंगे। और आपने देखा होगा कि अमेजोन से भी न्यूज़ आ रही है कि वो भी अपने एम्प्लॉयज़ को ले ऑफ करने वाले हैं आने वाले टाइम में। और अब accenture है, cognizant है, वो भी अपने एम्प्लॉयज़ का बैकग्राउंड चेक करवा रहे हैं और जिनके भी फेक एक्सपीरियंस लेटर निकल रहे हैं, जो भी उन्होंने सबमिट किए थे डॉक्यूमेंट, वो उनको ले ऑफ कर रहे हैं। तो हायरिंग फ्रीज और ले ऑफ का रीज़न तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ अपनी लास्ट वीडियोस में कि कंपनीज अपने आप को प्रिपेयर करती हैं जो भी इवेंट्स चल रहे होते हैं उनके लिए और या जो भी इवेंट्स आने वाले होते हैं उनके लिए। जैसे पेंडेमिक था और अब recession है, तो पहले कंपनीज ने हायरिंग फ्रीज की कि सोच ये सोच कर कि उनको आगे लॉस ना हो, और अब जब लॉस हो रहा होगा तो उन्होंने ले ऑफ स्टार्ट कर दिया। तो ये था रीज़न। अब बात करते हैं कि ये जो टाइम पीरियड चल रहा है recession का, ले ऑफ का, इस टाइम पर आपको अपनी जॉब स्विच करनी चाहिए या नहीं। तो ये बस मेरा ओपिनियन है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि अगर आपकी जॉब सही चल रही है, आपको डिसेंट पे मिल रही है, आपका टॉक्सिक वर्क एनवायरनमेंट नहीं है, वर्क लाइफ बैलेंस अच्छा है, तो ये जो आगे आने वाले फाइव टू सिक्स मंथ्स है, इसको इस टाइम को आप ऐसे ही निकाल लो, अपनी करंट कंपनी में रहो। और अगर आपके पास अच्छा ऑफर है अभी, या आपका टॉक्सिक वर्क एनवायरनमेंट है, आपकी वर्क लाइफ बैलेंस अच्छी नहीं है और आपको ऑफर अच्छा मिल रहा है, तो आप अपनी जॉब स्विच कर लो। पर अगर आपकी करंट कंपनी में आपकी पोजीशन अच्छी है, ठीक ठाक है, जॉब सिक्योर्ड है, तो आप अभी जॉब स्विच ना करो। ये बस मेरा ओपिनियन है। बाकी मुझे पता है कि आप लोग मेच्योर और अपने डिसीजन खुद ले सकते हो, पर मैंने सोचा कि ये वीडियो क्रिएट कर लूँ ताकि आपको भी अवेयरनेस मिले कि आगे जो कुछ मंथ्स है अभी वो ऐसे ही चलने वाले हैं हायरिंग फ्रीज और ले के। अभी आप LinkedIn खोलोगे तो बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जिनके एम्प्लॉयज़ ले ऑफ हुए हैं और वो LinkedIn पर पोस्ट डाल रहे हैं। आप लोग देखोगे कि काफ़ी सारे एम्प्लॉयज़ जिन्होंने रिसेंटली ज्वाइन किया है, चाहे वो मेटा में हो, ट्विटर में हो, उनको ले ऑफ कर दिया गया है। उन और कुछ एम्प्लॉयज़ तो ऐसे हैं जिनको एक वीक भी नहीं हुआ था, और कुछ एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जिनका वर्क वीज़ा एक्सपायर होने वाला है, उनको भी ले ऑफ कर दिया गया है और अब वो दूसरी जॉब ढूंढ रहे हैं। तो ये टाइम थोड़ा ठीक नहीं चल रहा है। तो अगर आपकी पोजीशन सही है, सिक्योर जॉब है, अभी पे सही है आपकी, तो आप ये टाइम पीरियड ऐसे ही निकाल लो आगे आने वाले कुछ मंथ। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने सोचा कि आपके साथ अपना ओपिनियन शेयर कर लो, ये जो टाइम चल रहा है ले ऑफ recession का, इसमें आपको अपनी जॉब स्विच करनी चाहिए या नहीं। तो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.